टोप थ्री माइनक्राफ्ट लोजिक देड़ विल ब्लो यूर माइन्ड नमबर वन सो अगर आप लोग एक कैंडल को प्लेस करके उसको जलाते हो और उसके उपर आप लोग पानी डाल दोगे तो वो नहीं बुझेगी हमारी कैंडल इंफानाइट जलती ही रहेगी या फिर अगर आप लोग पानी की जगह लावा भी डालोगे तो भी कैंडल को कुछ नहीं होगा जब कि हमारी कैंडल वैक्स की बनी होती है अगर आप लोग केंडल के नीचे के ब्लोक को तोड़ दोगे तो भी हमारी केंडल हावा में फ्लोट करती रहेगी अगर आप लोग एक टर्टल एक के उपर एरो को सूट करते हो या फिर कितने भी एरो सूट करते हो तो हमारा टर्टल एक कभी नहीं तूटता या फिर अगर आप लोग टर्टल एक के उपर एन्विल भी गिरा दोगे तभी वी टर्टल एक को कुछ नहीं होता बट अगर आप लोग उसी टर्टल एक के उपर खुद जम करोगे तो टर्टल एक नहीं बचेगा अब आप लोग कमेंट करके बताना कि हमारे स्टीव का वेड जादा या फिर एन्विल का अगर आप लोग का एमफायर के उपर खड़े होते हो तो आपको डैमेज परता है ये तो सबको पता है फिर वो चाहे सोल का एमफायर ही क्यों न हो बट वहीं अगर आप लोग एकी स्टोन कटर के उपर खड़े होते हो तो आपको कुछ भी नहीं होता जबकि उसमें एक धारदार ब्लेट लगी होती है फिर चाहे आप उसके उपर कूदो या फिर डांस करो आपको कुछ भी नहीं होता और वीडियो अच्छा लगे तो आप लोग सब्सक्राइब भी कर सकते हों बाइबाइब कर सकते हों बाइबाइब